Mushroom farming के लिए है कि फार्मर्स के पा, फार्मर के पास एक रूम होना चाहिए, उसमें वो एक बार अगर रैक के ऊपर खर्चा नहीं करना चाहते हैं तो हैंगिंग वाला मेथड भी फॉलो कर सकते हैं और ऑयस्टर मशरूम से शुरू करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर वो कोई और मशरूम भी सोच रहे हैं तो उन्हें एक बार ऑयस्टर मशरूम से शुरू करना चाहिए।
हम्म। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हमारे साथ है प्रीति जी, जो खेती से जुड़ के mushroom farming में एक प्रॉफिटेबल बिजनेस रन कर रहे हैं। हमारे साथ है Preeti Rathore जी, जो Amritatva के को फाउंडर है। स्वागत है आपका प्रीति मैम। आप अपने बारे में हमारे दर्शकों को काइंडली कुछ बताएँ।
थैंक यू. मेरा नाम Preeti Rathore है और uh, मैं फाउंडर हूँ Amritatva की। हम लोगों ने कंपनी रजिस्टर्ड की थी Amritatva food private limited in 2021 दिसंबर में।
ओके, अ, तो मैम एक्चुअली पहले हम ये जानना चाहेंगे कि जो आपका इंजीनियरिंग का बैकग्राउंड है, राइट, आपने इंजीनियरिंग की हुई है, तो उस उसको करने के बाद भी फार्मिंग में आने का क्या कारण था?
मेरा ये बिजनेस आइडिया मैंने इसलिए स्टार्ट किया था क्योंकि uh, मेरे बेटे को gluten intolerance डायग्नोज हुआ था when he was five years old. तो gluten प्रोटीन होता है गेहूं में, जो कि जिससे उसको प्रॉब्लम थी, तो उसके इश्यूज थे और प्रोटीन uh, हमारी हेल्थ के ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी uh, होता है। तो इसमें मैंने देखा कि uh, मैं मेरे हस्बैंड को रेस्टोरेंट में हेल्प कर रही थी और साथ साथ मेरा केक बिजनेस भी रन कर रही थी। लेकिन uh, मेरे बेटे को जब हेल्थ इश्यूज होने लगे और उसका ये gluten intolerance डायग्नोज हुआ तो मुझे पता लगा कि uh, वो वीट बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं कर सकता, उसके लिए किस तरीके से gluten हार्मफुल है, pinch of pinch of gluten harmful है उसके लिए, because वो सीलियक डायग्नोज हुआ था उसको। सो, मैंने उसमें रिसर्च किया कि क्या हेल्दी फूड ऑप्शंस मैं उसको खिला सकती हूँ, उसके लिए क्या क्या भोजन में उसके ऐड कर सकती हूँ।
हम्म।
तब मैंने नोटिस किया कि मशरूम्स बहुत ही हेल्दी फूड ऑप्शंस होंगे और oyster mushrooms फिर हमने डिसाइड किया कि हम ऑयस्टर मशरूम से स्टार्ट करेंगे क्योंकि इन्हें सीखना, उगाना और इन पे काम करना बहुत ही इजी है। और एक बार शुरुआत में आप mushroom farming में oyster mushroom farming से स्टार्ट कर सकते हैं।
हम्म।
और इसमें देखा कि जो प्रोटीन इनटेक है और प्रोटीन एब्जॉर्प्शन जो है मशरूम्स का वो 80% तक होता है, जो कि पल्सेस में 30% या नॉनवेज में 18% होता है। और यही प्रॉब्लम मेरे बेटे को थी, प्रोटीन की प्रॉब्लम थी, तो उसकी ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन था मशरूम्स। सो ये सब, यही सब देखते हुए मैंने फिर mushroom farming डिसाइड किया और उसके साथ फिर आगे और भी बिजनेस, उसी बिजनेस को आगे कंटिन्यू किया।
जी, तो मैम आपका ये मशरूम का बिजनेस कितने दिनों से आप रन कर रही है मैम?
हमने ये 2019 में स्टार्ट किया था।
हम्म हम्म।
2018 एंड में मैं मेरे हस्बैंड के साथ हिमाचल गई थी और वहाँ पे सोलन में हमने ट्रेनिंग ली थी। uh, मैंने ट्रेनिंग ली थी इसके लिए मशरूम uh, के बेसिक्स uh, जो भी रिक्वायरमेंट होती है, किस तरीके से फार्मिंग होती है, किस कितने तरह के मशरूम्स होते हैं और इसमें क्या क्या हमें सावधानी रखनी होती है, इन सब चीज़ों का पता किया था। और फिर 2019 में हमने मशरूम कल्टीवेशन से स्टार्ट किया था।
जी।
और शुरू में कल्टीवेशन से स्टार्ट करके फिर जब कोविड के टाइम 2020 में हम लोगों को हमारा फार्म विजिट करने नहीं दिया गया था बिकॉज ऑफ लॉकडाउन, तो हमने फिर ऑनलाइन ट्रेनिंग स्टार्ट की।
हम्म। हम्म।
और ऑनलाइन ट्रेनिंग में हमने फार्मर्स को, मेरे हस्बैंड ने और मैंने साथ में मिलकर उनको ट्रेनिंग दी ऑनलाइन। एंड देन हमने नोटिस किया कि फार्मर्स को प्रॉब्लम आ रही है oyster mushrooms को सेल करने में।
हम्म।
तब उनसे हमने एज इट इज़ जो भी उन्होंने कल्टीवेशन किया था वो ड्राई फॉर्म में उनसे प्रोक्योर कर लिया और फिर उसके बाद हमने बाय प्रोडक्ट्स के ऊपर काम करना शुरू किया।
जी मैम, इस रिलेटेड हम एक और क्वेश्चन जानना चाहेंगे कि जैसे आपने बताया कि oyster मशरूम, तो इसके पीछे आपने क्या मार्केट रिसर्च किया था मैम?
इसका मार्केट रिसर्च ये था oyster mushrooms का कि इनको उगाना बहुत ही एक बार इनिशियल स्टेज से अगर आप शुरू में mushroom farming कर रहे हैं तो सीखने के लिए बहुत ही इजी है oyster mushrooms.
हम्म। हम्म।
आप कम जगह से स्टार्ट कर सकते हैं और ये सस्ते होते हैं कंपैरिजन टू अगर आप दूसरा mushroom farming स्टार्ट करते हैं उसके कंपैरिजन में।
हम्म।
तो अगर किसी के पास रूम है और रैक्स से रैक्स हैं तो फिर दस हजार की लागत से हम oyster mushroom farming स्टार्ट कर सकते हैं।
तो मैम शुरुआत में आपने कितने एरिया से ये फार्मिंग स्टार्ट किया था और फार्मिंग में क्या-क्या चैलेंजेस का सामना करना पड़ा आपको?
ये एक रूम जो कि थर्टी बाय ट्वेंटी का था उससे स्टार्ट किया था।
जी। हम्म।
एंड चैलेंजेस ये थे कि जो हमें ट्रेनिंग मिली थी उसमें फॉर्मलिन एंड बेविस्टिन का यूज किया गया था और वो फॉर्मलिन एंड बेविस्टिन से मेरे को एलर्जीज हो गई थी आईज में एंड स्किन में।
हम्म।
देन मैंने इस पर रिसर्च कंटिन्यू किया एंड कुछ और मेथड्स इसमें रिसर्च के बेसिस पे देखे कि हम इसको किस तरीके से जैविक तरीके से उगा सकते हैं। तब जैविक तरीका हमने जब देख लिया उगा के और वो प्रैक्टिकल हमारा पूरा अच्छे से हो गया और उससे बहुत ही अच्छा कल्टीवेशन निकल के आया। तो यही चीज़ नोटिस की गई कि ग्रोवर, कंज्यूमर और एनवायरनमेंट के लिए हम जितना सस्टेनेबल तरीके से मशरूम कल्टीवेशन करेंगे उतना बेहतर होगा।
तो मैम जो आपका पहला प्रोडक्शन था फर्स्ट, तो उसका मशरूम का क्वालिटी कैसा था मैम? था।
उसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा था। जैसे आ, मैंने बताया ना आपको, आ, एक फर्स्ट मेथड था जो कि फॉर्मलिन एंड बेविस्टिन यूज करके किया गया था एंड देन टू मेथड्स और मैंने फॉलो किए थे, इनफैक्ट थ्री मेथड्स, जिसमें एक था बायो एंजाइम और इस तरह करके और प्रैक्टिकल्स हमने करे थे और वो बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग बॉडी थी। oyster mushrooms बहुत ही अच्छे थे, इनफैक्ट टेस्ट में भी बहुत अच्छे थे। एंड द उसका रीज़न ये था कि शेल्फ लाइफ बहुत कम होती है oyster फ्रेश oyster mushrooms की फोर टू फाइव डेज ही शेल्फ लाइफ रहती है।
तो मैम मार्केटिंग में क्या-क्या चैलेंजेस आए थे?
मार्केटिंग का यही प्रॉब्लम था कि oyster mushrooms के बारे में ज़्यादा लोग जानते नहीं थे।
जी।
जब हमने पहली बार कंज्यूमर को मशरूम्स के पैकेट दिखाए थे oyster mushrooms के, तो उनको लगा था ये नॉनवेज है।
हम्म।
और इनफैक्ट button mushrooms के बारे में सबको पता था और वो उसके टेस्ट के लिए भी सब लोग रेडी हैं कि हम वही खाते हैं बिकॉज उसका टेस्ट एक सेट हो चुका है कि हम वो यूज़ करते हैं किस तरीके से uh, तो oyster mushrooms को वो ऐड नहीं करना चाह रहे थे डाइट में। तो और फिर इसको मार्केट में ले जाने का चैलेंजेस काफ़ी थे कि किस तरीके से मार्केट में लेके जाएँ और कंज्यूमर इसको, इसके बारे में जाने और इसे कंज्यूम करें, इन्हें खाए। लेकिन ये four to five days shelf life होने के कारण ज़्यादा कंज्यूमर्स तक हम पहुंच नहीं पाए थे। फिर हमने ड्राई oyster mushrooms से मार्केट में लेके आना हमें सही लगा।
जी। तो मैम आप तो ये मशरूम्स ऑनलाइन में भी सेल करते हैं, राइट? जी।
जी, हमारे ऑनलाइन पोर्टल है Amritatva डॉट कॉम, उसके थ्रू हम ड्राइड oyster mushrooms और उससे बनाए गए बायो प्रोडक्ट्स जो कि gluten-free एंड vegan है वो हम सेल करते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
कंज्यूमर अगर ऑर्डर करता है तो हम विद इन सेवन डेज उनके डिलीवरी पॉइंट जो भी है वहाँ तक डिलीवर करवाते हैं और पैन इंडिया हमारा uh, हमारे प्रोडक्ट्स डिलीवर हो चुके हैं अब तक।
हम्म। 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 तो मैम इसका बनाने का प्रोसेस क्या होता है, पैकेजिंग का प्रोसेस क्या होता है, वो थोड़ा सा बताएंगे मुझे?
पैकेजिंग के लिए हम लोग पेपर पाउचेज यूज करते हैं एंड uh, बनाने में ये है कि जैसे ड्राइड oyster mushrooms हैं तो आप टेन टू फिफ्टीन मिनट्स उसको ल्यूकवार्म पानी में सोक करके एंड देन उसको नॉर्मल uh, सब्जी की तरह बना सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे ग्रेवी तैयार कर ली एंड टेन टू फिफ्टीन मिनट्स तक आपने मशरूम को सोक कर दिया, देन उसको स्क्वीज करके चॉप करके उसको ऐड कर लिया।
हम्म।
उसी तरीके से आप उसको पुलाव में भी ऐड कर सकते हैं, पोहा है, पास्ता, पिज्ज़ा, इस तरीके से आप इसको अलग-अलग यूज में ले सकते हैं रिहाइड्रेट करके, जो कि ड्राइड oyster mushrooms हैं उनको।
हम्म। जी, जी, जी। तो मैम ऑनलाइन में तो बहुत सारे मशरूम प्रोडक्ट सेल होते हैं, तो आपके मशरूम प्रोडक्ट्स में क्या यूनिकनेस है, ये हमारे दर्शकों को बताएं।
हमारे प्रोडक्ट्स में ये यूनिकनेस है कि हमारे प्रोडक्ट्स gluten-free हैं एंड vegan हैं और हमारे products mushroom and millets value added हैं, मिलेट बेस्ड है, जिसमें हमने सोरगम काम में लिया है, राजगिरा, ज्वार, ये सब चीज़ें को काम में लेके हमने प्रोडक्ट्स तैयार करे हैं। जैसे हमारे प्रोडक्ट्स है seasoning भी है दो तरह की, वो अगेन gluten-free है।
हम्म।
तो जिनको gluten intolerance है, जैसे कि आपने देखा होगा जो सीजनिंग्स मार्केट में अवेलेबल हैं उसमें वीट होता है, तो इसलिए हमने जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं उनको इस तरीके से तैयार किया है जो gluten and lactose intolerance है वो भी कंज्यूम कर सकें और बाकी लोग भी कंज्यूम कर सकें।
हम्म। हम्म। तो मैम इससे आपका कस्टमर रिस्पॉन्स कैसा है मैम?
कस्टमर रिस्पॉन्स हमें काफ़ी मतलब लास्ट वन ईयर से जैसे जैसे हम लोग कस्टमर से मिल रहे हैं तो काफ़ी अच्छा फीडबैक है, बिकॉज उनको ये मार्केट में बहुत नया लग रहा है कि किस आ, क्योंकि मशरूम आप रोज़ सब्जी बना के नहीं खा सकते और ऑलमोस्ट आपको टेन ग्राम्स, आप according to dietitians ten grams mushrooms हमें हमारी डाइट में एवरीडे यूज़ करना चाहिए, ऐड करना चाहिए हमारी डाइट में।
जी। हम्म। hmm.
तो आप कैसे करें, तो इस तरीके से हमने उसमें khakhra है हमारे प्रोडक्ट में, seasoning है, सत्तू है, pasta, तो ऐसे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स हैं जो आप अपनी एवरीडे डाइट में ऐड कर सकते हैं मशरूम्स इनके द्वारा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। तो मैम आपका ये जो प्रोडक्ट है ये आपके वेबसाइट के अलावा कहीं और आप सेल कर रही है ऑनलाइन में?
हाँ जी, हमारे प्रोडक्ट्स अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो यहाँ पे भी अवेलेबल हैं और जयपुर में ऑफलाइन स्टोर्स में अवेलेबल हैं।
हम्म। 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 तो मैम आपका रिस्पॉन्स बेटर या डिमांड आप बोलना चाहे कौन सा बेटर आया है, ऑनलाइन में या ऑफलाइन में?
ऑफलाइन में ज़्यादा बेटर है क्योंकि हमने यहाँ पे लास्ट दिसंबर से काफ़ी एग्जीबिशंस अटेंड किए हैं और एग्जीबिशंस अटेंड करने से हम डायरेक्टली कंज्यूमर से इंटरेक्ट कर पाए हैं, उस उनको हम हमारे प्रोडक्ट्स की जानकारी दे पाए हैं कि किस तरीके से हमारे प्रोडक्ट्स जो कि प्रिजर्वेटिव फ्री हैं और वैल्यू एडेड है मशरूम से, तो वो कैसे आ, उनकी हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक है।
हम्म। हम्म।
तब वो डायरेक्टली ऑफलाइन स्टोर से फिर परचेज भी कर पा रहे हैं।
तो मैम ऑनलाइन और ऑफलाइन जैसे कि आपने कहा, तो इसका तो दोनों का मार्केटिंग स्ट्रैटेजी अलग होता है।
जी।
तो इसका मार्केटिंग स्ट्रैटेजी दोनों आप अगर थोड़ा थोड़ा हमें बताएँ कि क्या डिफरेंस है, क्यों आपने जैसे कहा कि ऑफलाइन में ज़्यादा हो रहा है, ऑनलाइन में रिस्पॉन्स थोड़ा कम आ रहा है, तो इसके पीछे का मार्केटिंग स्ट्रैटेजी दोनों का ही हमें थोड़ा सा बताएँ दर्शकों को।
एक्चुअली क्या है कि जब कोई भी प्रोडक्ट के बारे में कंज्यूमर को नहीं पता होता है तो ऑनलाइन एक ट्रस्ट नहीं बनता है कि ये जो कंपनी है कहीं हमारा एक फ्रॉड कंपनी तो नहीं है, या पैसे गलत अकाउंट में तो नहीं चले जाएंगे, या जो प्रोडक्ट आएगा वो कैसा होगा जो इसमें मेंशन किया हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस तरीके से कुछ जैसे हमारा कम, हमारी कंपनी अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो पे रजिस्टर्ड तो है, लेकिन उसमें भी क्या होता है कि बहुत सारी कंपनीज हैं जो मशरूम में काम कर रहे हैं, तो उसके लिए हम लोग फर्स्ट पेज पे भी हमारा आना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें मार्केटिंग स्ट्रेटजी स्ट्रेटजीज होती हैं, या फिर आपको स्पॉन्सर करना होता है आपके प्रोडक्ट को, या फिर एसईओ होता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, तो उस पर भी आ, हमें आ, कुछ अमाउंट इन्वेस्ट करना होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये number of consumer, number of suppliers हैं जो यहाँ पे सेल कर रहे हैं। तो इसमें ऑनलाइन में यही प्रॉब्लम आती है कि pan India number of sellers हैं तो उन तक कंज्यूमर कैसे पहुँचे।
हम्म।
लेकिन ऑफलाइन में क्या एक ट्रस्ट बनता है, आपके हाथ में प्रोडक्ट है, आप उसको देख पा रहे हैं, चेक कर पा रहे हैं, एंड हम डायरेक्टली एग्जीबिशन के थ्रू काफ़ी कंज्यूमर से मिल चुके हैं, तो उन्हें पता है हमारे बारे में कि हम फाउंडर्स हैं और हमारा ये प्रोडक्ट है, और हमने उन्हें इसके हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में बताया कि आपको रोज़ मशरूम्स आपकी डाइट में ऐड करना चाहिए।
हम्म।
तो उनको जब सामने प्रोडक्ट दिखता है तो वो उसको परचेज कर लेते हैं।
तो मैम जैसे कि आपने कहा कि आप फार्मर से जो प्रोडक्ट्स लेते हैं तो उसकी क्वालिटी कैसे आप चेक करते हैं मैम?
हमारे क्वालिटी, जैसे हमने इनिशियली तो हमने खुद ने ट्रेनिंग दी थी, तो हमें पता था कि फार्मर किस तरीके से क्या प्रोसेस फॉलो करके उनको उगा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और अभी जिन फार्मर से हम काफ़ी फार्मर से हमने प्रोक्योर किया है जो ऑलरेडी ऑर्गेनिक या जैविक तरीके से उगा रहे थे मशरूम्स, तो उनका ये रहता है उनके पास जीएसटी नंबर होता है और तो हम उनसे इनवॉइस लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम तो उसमें एक श्योरिटी होती है जिसमें वो मेंशन करते हैं कि जो मशरूम्स उन्होंने उगाए हैं वो हंड्रेड परसेंट जैविक तरीके से उगाए गए हैं, उन्होंने कोई भी हार्मफुल और टॉक्सिक केमिकल्स उन मशरूम को उगाने के लिए काम में नहीं लिया गया।
हम्म। हम्म। अ, तो मैम अभी करंटली आपके साथ कितने फार्मर्स जुड़े हुए हैं और उनको क्या फायदा हुआ है इससे?
फार्मर्स को उनके एक एक्स्ट्रा इनकम सोर्स में फ़ायदा हुआ है, क्योंकि मशरूम कल्टीवेशन के लिए जिन फार्मर्स के पास लैंड नहीं है तो वो एक रूम से स्टार्ट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो वैसे ही जो फार्मर्स हमसे शुरू में जुड़े थे उनकी प्रॉब्लम यही थी कि उनके यहाँ पे पानी की कमी थी, उनके उपजाऊ नहीं थी ज़मीन, तो उन्होंने एक बार mushroom farming उनको स्टार्ट करनी थी, तो उन्होंने ऑयस्टर मशरूम से स्टार्ट किया, तो एक रूम से स्टार्ट कर लिया।
हम्म।
तो उसमें कम पानी की लागत है, वर्टिकल फार्मिंग है, तो आपके बहुत आपको लेबर भी ज़्यादा नहीं लगता और एक फार्मर बहुत अच्छी इनकम, एक्स्ट्रा इनकम अर्न कर सकता है।
हम्म। हम्म।
तो और ये फ़ायदा है कि एक जैसे उन्होंने ग्रो किया तो हमने पूरा का पूरा उनसे खरीद लिया था, तो उनके पास एक इनकम का एक्स्ट्रा सोर्स हो गया जो कि वो खेती के साथ साथ भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैम देखिए, आपका तो इतना दिनों का एक्सपीरियंस है, अगर हमारा कोई किसान भाई ऐसे mushroom farming ऐसा कुछ करना चाहे या उसका कुछ प्रोडक्ट बनाना चाहे तो उनको क्या-क्या चीज का ध्यान रखना पड़ेगा इसको मतलब स्टार्ट करने के लिए? मेन मेन जो चीजें हैं वो क्या ध्यान रखना है?
Mushroom farming के लिए है कि फार्मर्स के पा-, फार्मर के पास एक रूम होना चाहिए, उसमें वो एक बार अगर रैक के ऊपर खर्चा नहीं करना चाहते हैं तो हैंगिंग वाला मेथड भी फॉलो कर सकते हैं और ऑयस्टर मशरूम से शुरू करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर वो कोई और मशरूम भी सोच रहे हैं तो उन्हें एक बार ऑयस्टर मशरूम से शुरू करना चाहिए, क्योंकि उनको ऑयस्टर मशरूम के लिए कम जगह में, कम लागत में और जल्दी उनको, अ, मशरूम मिल जाएगी, क्योंकि ऑयस्टर मशरूम की साइकिल सिर्फ तीन महीने की होती है।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद इसमें हाइजीन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है, साफ सफाई का ध्यान रखने की बहुत ज़रूरत है। जो किसान उगा रहे हैं वो खुद भी बहुत साफ सुथरे रहें, साफ सुथरे कपड़े पहने, अ, और जिस म-, र-, मशरूम जिस रूम में उगा रहे हैं उसमें हाथ और पैर धो के ही अंदर जाएं एंड कमरे के बाहर भी साफ सफाई रखें।
हम्म।
और तीन महीने तक जैविक तरीके से उगा सकते हैं, जैसे चूने का छिड़काव फर्श में और दीवारों में करके और नीम के पानी का, अ, छिड़काव, अ, मशरूम के बैग के ऊपर करके कर सकते हैं।
हम्म।
हमारा कम-, कंपनी नेम है Amritatva, तो Amritatva डॉट कॉम हमारी वेबसाइट है और सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी सेम नेम से है, Amritatva नेम से।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो कहीं पर भी हमें यहाँ पे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं और फिर हम उनसे कांटेक्ट कर लेंगे। हमारा नंबर भी मेंशन है सोशल मीडिया हैंडल्स पे,
हाँ, आप नंबर एक बार बता दीजिए मैम।
nine eight two nine six three zero seven two zero.
हम्म। Okay, तो हमारे जितने भी दर्शक देख रहे हैं वो अगर प्रीति जी को कांटेक्ट करना चाहे, अभी जो प्रीति जी ने वेबसाइट बताया और नंबर बताया वो उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मैम एक और क्वेश्चन है कि मशीन का क्या रोल होता है mushroom farming में?
अ, मशीन इसमें यह है कि ह्यूमिडिफायर लेना है तो ह्यूमिडिफायर बहुत एक्सपेंसिव रहेगा और, अ, कुछ छोटे, अ, चीज़ें काम में आती हैं, लेकिन ऐसे कोई बहुत ज़्यादा, अ, एक्सपेंसिव मशीन की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है।
हम्म। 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 तो मैम बहुत बहुत धन्यवाद, आप आज हमारे साथ जुड़े, हमारे साथ ये आपका एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए कि हमारे जो दर्शक है वो आपसे बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन लेने वाले हैं। एंड इन फ्यूचर मैं चाहूँगी हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ रहेंगी टूल्स विला टीम की तरफ से कि आप और भी आगे बढ़े और भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स आप मशरूम वैरायटीज में लाए, फूड इंडस्ट्री में आप और भी ज़्यादा सक्सेस हो मैम।
Thank you.
जी।